नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Excel home tutorial channel में। और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ये सारे वीडियोस को देखने के लिए, इससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। आइए चलते हैं सीधा वीडियो प्रेजेंटेशन के ऊपर। आज मैं बात करने वाला हूँ keyboard के बारे में। एक keyboard का आपको कंप्लीट tutorial एक ही वीडियो में यहाँ पे मिल जाएगा। तो यदि आपको keyboard से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, कौन सा की keyboard में क्या काम करता है, तो वो सब जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। आइए शुरुआत करते हैं। और मैं अपने बारे में कुछ बता देता हूँ। मेरा नाम दुर्वेश शर्मा है। मैंने अभी तक अपनी दो बुक लिखी हैं जिनका नाम है how far you are and paralyse life. वो बुक आप यूट्यूब पे लिंक मैंने बहुत सारी वीडियोस में दिए हुए हैं, वहाँ से, वरना तो डायरेक्टली अमेजोन से भी आप परचेज़ कर सकते हैं। आइए बात करते हैं keyboard के बारे में। keyboard बेसिकली आप सब लोग जानते होंगे जो लोग कंप्यूटर पे काम करते हैं कि keyboard के जो बेसिक फंक्शंस हैं वो क्या हैं और जो कीज़ हैं वो कैसे काम करती हैं। लेकिन इस वीडियो में आपको बेसिक से एडवांस तक सब कुछ मिलेगा, सो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं सबसे पहले की एस्केप की के बारे में। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो लेफ्ट में कॉर्नर पे सबसे ऊपर में जो की होती है उसे एस्केप की बोलते हैं। आप किसी भी प्रोग्राम में काम कर रहे हैं उसको उससे बाहर निकलने के लिए आप सिंपली एस्केप की प्रेस कर सकते हैं। ओके, एग्जाम्पल अपने प्रेजेंटेशन मैंने पावर पॉइंट अगर ओपन किया है, मुझे इसको क्लोज़ करना है तो मैं सिंपली एस्केप से बाहर जा सकता हूँ, स्लाइड बैक। ओके, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट जो की है आपका, इसे बैक स्लैश की बोलते हैं। उसके बाद टैब की है, टैब की से आप एक टैब से दूसरे टैब में मूव कर सकते हैं बहुत सारे प्रोग्राम्स में, फॉरवर्ड और बैकवर्ड। कैप्स लॉक है, caps lock on and off करने के लिए आप सब लोग जानते होंगे कि जब भी आप टाइपिंग करते हैं तो कैप्स ऑन करने से आप बोल्ड लेटर्स में टाइप कर सकते हैं कैपिटल में, और कैप्स ऑफ करने से आप रेगुलर स्मॉल लेटर्स में टाइपिंग करते हैं। उसके बाद जो शिफ्ट की है, शिफ्ट की का प्रयोग भी ऑलमोस्ट कैप्स की तरह ही होता है। अगर आप शिफ्ट को प्रेस करके कोई भी बटन प्रेस करेंगे keyboard का, एग्जाम्पल आपको डी कैपिटल में प्रेस करना है तो शिफ्ट और डी प्रेस कीजिए तो वो कैपिटल लेटर में चेंज हो जाएगा और कैपिटल लेटर में टाइप हो जाएगा। उसके बाद कंट्रोल की है, कंट्रोल की का बहुत सारा फंक्शंस है, मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। उसके बाद में यहाँ पे जो आप देख सकते हैं ये लेसर और ग्रेटर का जो साइन वाला की है, ये लेसर ग्रेटर बहुत सारे फॉर्मूलाज में Excel में यूज़ करने के लिए यूज़ होता है। उसके बाद ऑल्ट की है, ऑल्ट की बेसिकली जो एक ऐसा की है जिसे प्रेस करने से बहुत सारे फंक्शंस ओपन हो जाते हैं आपकी स्क्रीन पे। ऑल्ट की से ही सारे शॉर्टकट्स बेसिकली स्टार्ट होते हैं, वो मैं आपको बाद में दिखाने वाला हूँ।
सो, इसमें सिर्फ हम अभी बेसिक बात करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो एट का साइन लगाते हैं नंबर दो पे है, नंबर तीन पे जो हैश का साइन है, नंबर चार पे डॉलर साइन, नंबर पाँच परसेंटेज के लिए, और नंबर छः पे यहाँ पे एप्रनसेंट का साइन होता है, और एंड का साइन नंबर सात पे होता है, और यहाँ पे जो मल्टीप्लाई का साइन है या स्टार का साइन बोल सकते हैं आठ पे होता है, नौ पे आपका जो ब्रैकेट ओपन होता है, और टेन पे ब्रैकेट क्लोज करने के लिए। ओके, ये सारे यहाँ पे जितने भी फंक्शंस हैं। उसके बाद इक्वल का है, और उससे पहले एक ये जो डैश का मार्क भी, डैश का भी जो बटन है उसके साथ में ही उससे पहले होता है ज़ीरो के बाद में। उसके बाद बैक स्पेस का बटन है, हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं, ये बैक स्पेस का बटन है। ओके, बैक स्पेस से आप कोई भी प्रोग्राम में काम कर रहे हैं वापस जाने के लिए या फिर डिलीट करने के लिए, अगर वर्ड में काम कर रहे हैं डेटा को जो टाइपिंग कर रहे हैं तो बैक स्पेस यूज़ करते हैं। उसके बाद एंटर का बटन है यहाँ पे, ये एंटर का बटन है। उसके बाद अगेन यहाँ पे शिफ्ट का बटन है, तो शिफ्ट के दो बटन होते हैं, सेम एंटर के भी दो ही बटन होते हैं, वही हम बात करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे जो ब्रैकेट्स हैं, ये ब्रैकेट का बटन है, ये अंडर स्कोर का बटन है, ये विंडो बटन है। मोस्टली विंडो बटन दो जगह होता है, एक यहाँ पे है एक इधर है, दो विंडो बटन है। ऑल्ट भी एक इधर है और एक इधर है। ओके, ये जो दो की है स्क्वायर ब्रैकेट के लिए यूज़ होती हैं। और उसके बाद ये कंट्रोल का एक और बटन है। तो जो कुछ तीन चार कुछ बटन ऐसे हैं जो डबल होते हैं, जैसे विंडो हो गया, ऑल्ट हो गया, शिफ्ट हो गया, कंट्रोल हो गया, ये बटन दो दो बटन होते हैं उसमें keyboard में। उसके बाद यहाँ पे जो एरो की है अप डाउन लेफ्ट राइट के लिए ये एरो कीज़ का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे जो प्रिंट स्क्रीन है, उसके बाद स्क्रॉल लॉक का की है, अगर आप कर्सर को लॉक करना चाहते हैं या अनलॉक करना चाहते हैं। उसके बाद पॉज और ब्रेक, अगर आप कोई भी प्रेजेंटेशन या किसी भी डेटा में काम कर रहे हैं उसको पॉज करने के लिए आप पॉज ब्रेक बटन यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन यहाँ पे है keyboard में डिलीट की है, और पेज अप पेज डाउन है, ये पेज डाउन है, ये पेज अप है, ये इंसर्ट है, ये होम है, ये एंड है। इन सब का भी प्रयोग मैं आगे बताने वाला हूँ। ये जो न्यूमेरिक कीज़ हैं ये सब नंबर्स कीज़ हैं, और उसके बाद यहाँ पे प्लस साइन वाला की है और एस्ट्रिक वाला की है, जिसको मल्टीप्लाई का सिंबल भी बोल सकते हैं। इसके बाद ये नम लॉक वाला की है, जिससे ये जो नंबर्स हैं इनको लॉक और अनलॉक करने के लिए प्रयोग करते हैं। यहाँ पे आपको जो तीन यहाँ पे ब्लिंकिंग लाइट्स मिलेंगे आपके keyboard के ऊपर, उनका भी मतलब होता है, ओके, कि कौन सी लाइट का क्या मतलब होता है। ये जो सबसे पहला वाला राइट में होता है, सबसे पहला वाला राइट में कॉर्नर पे जो ब्लिंकिंग होता है वो है आपका न इसके लिए स्क्रॉल लॉक के लिए। अगर आप scroll lock on and off करना चाहते हैं, अगर ऑफ है तो ये लाइट ब्लिंक नहीं करेगा, ये ऑन नहीं होगा। अगर आप स्क्रॉल ऑन लॉक कर देंगे ऑन, तो यहाँ पे जो लाइट है वो स्क्रीन पे ऑन हो जाएगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट जो की है यहाँ पे, ये मैं नेक्स्ट में दिखा देता हूँ आपको स्लाइड में। ये जो की है ये यूज़ होता है आपका कैप्स ऑन एंड ऑफ के लिए। उसके बाद ये थर्ड वाला जो की है आपका, ये यूज़ होता है सिंपली नम लॉक के लिए, अगर नंबर लॉक है, ऑन है, ऑफ है। तो ये तीन बेसिक ब्लिंकिंग लाइट्स होता है। ओके, ये जो फंक्शंस है बेसिक keyboard का मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैं पहले बताया, जो रेड में आप देख सकते हैं ये कंट्रोल कीज़ होता है। ये जितनी भी की है, एस्केप हो गया, कंट्रोल विंडो, ऑल्ट, ये सब कीज़ को, और प्रिंट स्क्रीन, स्क्रॉल लॉक और पॉज ब्रेक, ये हैं कंट्रोल की। उसके बाद फंक्शन कीज़ हैं जो वायलेट कलर में आपको दिखेंगी, ये सब फंक्शन की हैं एफ वन से एफ ट्वेल्व तक। उनका कैसे प्रयोग होता है वो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। ये टाइपिंग, इनको अल्फ़ा न्यूमरिक कीज़ भी बोलते हैं। ये सब जितने भी कीज़ हैं इनको टाइपिंग की या अल्फ़ा न्यूमरिक की भी बोल सकते हैं। नेविगेशन की up down, left right arrow keys, और उसके बाद में page up down, insert delete, ये सब जितनी भी ग्रीन में कीज़ हैं इसको नेविगेशन की बोलते हैं। ये न्यूमरिक, न्यूमरिक की ये है जो आपका नंबर्स हैं। उसके बाद इंडिकेटर लाइट्स, जो मैं बताया आपको कि इन तीनों लाइट्स का प्रयोग क्या होता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। टाइपिंग की, ओके डिटेल में बात करेंगे अभी टाइपिंग की के बारे में। टाइपिंग की same letter, number, pronunciation, symbol key, foundation, trailer, typing. Typing key के अंदर जितने भी ये नंबर्स, वर्ड वगैरह हैं और सिंबल्स हैं वो सब आते हैं। सो, वो हम यूज़ करते हैं टाइपिंग की, उनको हम बोलते हैं। जो भी आपके यहाँ पे स्क्रीन पे नंबर्स होते हैं, मैं आपको ऑलरेडी दिखाया है लास्ट स्लाइड में, उनको टाइपिंग की बोलते हैं। Control key, control alt window key, ये जब जो भी कीज़ हैं इनको कंट्रोल की बोलते हैं। फंक्शन एफ वन से एफ ट्वेल्व तक इनको फंक्शन की बोलते हैं। Navigation up down, home, insert, delete, ये जो कीज़ हैं एरो की, इनको नेविगेशन कीज़ बोलते हैं। न्यूमरिक कीज़ जो राइट साइड में बिल्कुल आपके नंबर्स होते हैं one to nine, actually zero to nine, so उन नंबर्स को आप न्यूमरिक कीपैड या न्यूमरिक की भी बोल सकते हैं। अब बात करेंगे फंक्शन की का डिटेल्स में एफ वन से एफ टू तक। ओके दोस्तों, बात करते हैं अभी फंक्शन की के बारे में। फंक्शन की एफ वन जो सबसे पहला की है, बेसिकली ये यूज़ होता है हेल्प के लिए। जी हाँ, आप किसी भी प्रोग्राम में काम कर रहे हैं, आपको माइक्रोसॉफ्ट हेल्प चाहिए और आपका स्क्रीन पे अगर आप ये की प्रेस करेंगे तो जो हेल्प विंडो है वो ओपन हो जाएगा। कोई भी आपको असिस्टेंस, कोई भी हेल्प चाहिए किसी भी प्रोग्राम में काम करते हुए, आप विंडो के साथ एफ वन प्रेस करेंगे तो जो हेल्प की है माइक्रोसॉफ्ट से सपोर्ट सेंटर है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद में जो एफ टू की है, बेसिकली excel में अगर आप काम कर रहे हैं तो इस एक्टिव सेल में डायरेक्टली जाने के लिए आप सिंपली एफ टू प्रेस करेंगे तो जो आपका कर्सर है वो excel के उस एक्टिव सेल में चला जाएगा। उसके बाद कंट्रोल के साथ अगर आप एफ टू प्रेस करते हैं, जो प्रिंट प्रीव्यू है, अब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अगर काम कर रहे हैं तो प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए कि आपका प्रिंट कैसा आने वाला है, कंट्रोल के साथ एफ टू प्रेस कीजिए तो आप प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं।
और किसी भी फ़ाइल या फोल्डर को क्विकली रीनेम करने के लिए भी अगर आपने किसी फ़ाइल या फोल्डर को सेलेक्ट किया हुआ है, उस पर क्लिक किया हुआ है, तो उसको सिंपली आप F2 प्रेस कीजिए तो वहाँ से जाके आप उसको रीनेम कर सकते हैं। तो ये F2 का उपयोग होता है। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे F3। F3 की अगर हम बात करेंगे तो F3 से तीन या चार ऐसे काम हैं जो होते हैं। <coughs> सॉरी, जो सर्च फीचर है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में उसको ओपन करने के लिए F3 प्रेस कर सकते हैं। शिफ्ट के साथ अगर आप F3 प्रेस करेंगे, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अगर आप काम कर रहे हैं तो अपर केस और लोअर केस में आपको जो अपने वर्ड हैं उनको चेंज करने के लिए, आपको जो डेटा जो टेक्स्ट है उसको चेंज करने के लिए upper case to lower case, lower case to upper case, वो चेंज करने के लिए आप सिंपली शिफ्ट और F3 प्रेस कीजिए। आप अपने डेटा को, को पहले तो आपको उसको हाईलाइट करना है, उसके बाद शिफ्ट के साथ F3 प्रेस करेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में तो जो आपका डेटा है वो अपर केस से लोअर केस में और लोअर केस से अपर केस में चेंज हो जाता है। विंडो की के साथ अगर आप F3 प्रेस करते हैं तो उसमें एडवांस फाइंड विंडो का जो बटन है माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक में वो ओपन हो जाता है। F4 की बात करते हैं। F4 एड्रेस बार में और इंटरनेट एक्सप्लोरर या माइक्रोसॉफ्ट विंडो एक्सप्लोरर में एड्रेस बार ओपन करने के लिए F4 प्रयोग करते हैं। ऑल्ट के साथ अगर आप फोर आप प्रेस करते हैं तो कोई भी एक्टिव प्रोग्राम है वो क्लोज हो जाएगा, चाहे आप वर्ड में काम कर रहे हैं, एक्सेल में काम कर रहे हैं, ऑल्ट के साथ F4 प्रेस कीजिए और वो प्रोग्राम इंस्टेंटली क्लोज हो जाएगा। कंट्रोल के साथ अगर आप F4 प्रेस करेंगे तो आपको जो एक्टिव विंडो है और ओपन विंडो जो है माइक्रोसॉफ्ट में एक और नया टैब क्लोज हो जाए, सॉरी जो आपने माइक्रोसॉफ्ट विंडो में एक्टिव जो टैब है करंट में वो क्लोज करने के लिए आप कंट्रोल के साथ F4 प्रेस कीजिए, जो आपका विंडो टैब है वो क्लोज हो जाएगा F4 से। F4 का और भी उपयोग होता है, जब आप एक्सेल में कोई भी फॉर्मूला लगाते हैं तो उस फॉर्मूला में डॉलर का साइन लगाने के लिए उस फॉर्मूला को वहीं पे किसी भी रो या कॉलम को फ्रीज करने के लिए आप F4 प्रयोग करते हैं। ओके, नेक्स्ट F5। आजकल के मॉडर्न ब्राउज़र में, इंटरनेट में अगर F5 क्या करते हैं हम, F5 से सिर्फ बेसिकली रिफ़्रेश करते हैं। रिफ़्रेश करने के लिए डॉक्यूमेंट को, विंडो पेज को हम बार बार F5 प्रेस करते हैं। ओके, अगर आपको राइट क्लिक करके रिफ़्रेश नहीं करना है तो आप डायरेक्टली अपने keyboard से F5 प्रेस कीजिए और आपका जो डॉक्यूमेंट है या पेज है वो रिफ़्रेश हो जाएगा। कंट्रोल के साथ अगर आप कंट्रोल के साथ अगर आप फाइव प्रेस कीजिएगा तो जो आपका फोर्स रिफ़्रेश होता है, कोई भी वेब पेज है वो रिफ़्रेश हो जाता है। अगर आपका वेब पेज कुछ काम नहीं कर रहा है और आपको उसको रिफ़्रेश करना है तो कंट्रोल के साथ F5 प्रेस कीजिए। और अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में काम कर रहे हैं तो फाइंड, रिप्लेस और गो टू विंडो जो एक डायलॉग बॉक्स ओपन होता है उसको ओपन करने के लिए आप डायरेक्टली F5 प्रेस कीजिए अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में, तो आपके सामने फाइंड, रिप्लेस, गो टू ये सारे फंक्शंस ओपन हो जाएंगे। और जिसमें मैं अभी काम कर रहा हूँ पावर पॉइंट में, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को स्टार्ट करने के लिए आप सिंपली F5 प्रेस कीजिए, प्रेजेंटेशन आपके सामने इस तरीके से दिखेगा। बात करते हैं F6 की, की नंबर छः।
कर्सर को एड्रेस बार में मूव करने के लिए, चाहे तो मोजिला फायरफॉक्स हो या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर हो या और भी बहुत सारे जो ब्राउज़र्स हैं, उसमें F6 प्रेस करके आप जो कर्सर है उसको डायरेक्टली एड्रेस बार में ले जा सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट और F6 एक साथ प्रेस कीजिएगा तो दूसरा माइक्रोसॉफ्ट डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में काम कर रहे हैं, कुछ डॉक्यूमेंट ओपन करना है, एक और ब्लैंक, कंट्रोल शिफ्ट F6 के प्रेस कीजिए और आपके पास एक और डॉक्यूमेंट हाजिर है। बात करते हैं F7 की। F7 बेसिकली ग्रामर चेक और स्पेल चेक के लिए यूज़ होता है आउटलुक में और माइक्रोसॉफ्ट के और भी बहुत सारे प्रोग्राम में, एग्जांपल वर्ड। F8, F8 जो फंक्शन की है वो विंडो स्टार्टअप के लिए काम आता है। जी हाँ, अगर आपको विंडो को सेफ मोड में रन करना है तो आप F8 का प्रयोग कर सकते हैं। विंडो रिकवरी मोड में जाना है तो F8 का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे F9। अगर आपको डॉक्यूमेंट रिफ्रेश करना है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में तो सिंपली F9 प्रेस कीजिए तो जो आपका डॉक्यूमेंट है वो रिफ्रेश हो जाएगा। और ईमेल सेंड करने के लिए आउटलुक में, रिसीव करने के लिए नहीं, सेंड करने के लिए ईमेल आप F9 प्रेस कीजिए डायरेक्टली आउटलुक में, जो आपके ईमेल आपने टाइप किया है वो सेंड हो जाएगा, उसको सेंड बटन क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। F10 Microsoft window, Microsoft window में एक्टिवेट होता है जो मेन्यू बार कुछ भी एप्लीकेशन ओपन करने के लिए, ये मेन्यू बार को एक्टिवेट कर देता है जो एप्लीकेशन आपका ओपन है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में। शिफ्ट के साथ अगर आप F10 प्रेस करेंगे तो वो ऐसे काम करता है जैसे आपका राइट क्लिक काम करता है किसी भी इंटरनेट फाइल में। ओके, समझ गए? यस, राइट क्लिक अगर प्रेस करना है तो शिफ्ट के साथ F10 प्रेस कीजिए राइट क्लिक की जगह। शॉर्टकट F11 एग्जिट और एंटर करने के लिए फुल स्क्रीन, बहुत सारे ब्राउज़र में आजकल अगर आपको एग्जिट करना है फुल स्क्रीन को या फिर फुल स्क्रीन मोड में जाना है तो सिंपली F11 प्रेस कर सकते हैं स्क्रीन पर अगर आप किसी ब्राउज़र इंटरनेट में, इंटरनेट ब्राउज़र में काम कर रहे हैं। शिफ्ट के साथ F11 काम करता है केवल excel में। अगर आपको कोई भी एक्स्ट्रा वर्कशीट इंसर्ट करना है, आप excel में काम कर रहे हैं, किसी वर्कबुक में वर्कशीट एक्स्ट्रा आपको इंसर्ट करना है तो शिफ्ट के साथ F11 प्रेस कीजिए और जो वर्कशीट है वो इंसर्ट हो जाएगा। F12 लास्ट की है फंक्शन की, उसको save as window Microsoft Word में ओपन हो जाता है। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में काम कर रहे हैं, आपको अपना डॉक्यूमेंट सेव एज करना है तो सिंपली F12 प्रेस कीजिएगा और आपका जो डॉक्यूमेंट का बटन है, जो सेव एज का बटन है, वो ओपन हो जाएगा और आप अपना डॉक्यूमेंट सेव कर सकते हैं। कंट्रोल के साथ F12 अगर आप प्रेस करेंगे तो एक और डॉक्यूमेंट ओपन हो जाता है आपका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। शिफ्ट के साथ F12 प्रेस करेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ये सेव की तरह काम करता है, जैसे control S, shift F12 save करने के लिए। सो बेसिकली अगर आपको सिर्फ F12 प्रेस करेंगे तो सेव एज का बटन ओपन होगा और अगर आप सिर्फ शिफ्ट के साथ F12 प्रेस करेंगे तो डॉक्यूमेंट सेव हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट F12 कोई भी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का डॉक्यूमेंट प्रिंट करने के लिए अगर आपको प्रिंट में जाना है, प्रिंट प्रीव्यू देखना है, प्रिंट करना है कोई भी document, directly shortcut control shift, वैसे तो कंट्रोल पी भी होता है, लेकिन कंट्रोल शिफ्ट एफ ट्वेल्व भी प्रेस करेंगे, फंक्शन की का यूज़ करना चाहते हैं, थोड़ा स्मार्ट दिखना चाहते हैं, तो इस तरीके से आप शो अप कर सकते हैं। Okay, control shift F twelve, go to the print. Okay, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। दोस्तों अभी तक हमने बात की है फंक्शन कीज़ के बारे में, अब बात करेंगे और जो कीज़ होती हैं keyboard के अंदर, control key, navigation key, numeric keys, उन की के बारे में डिटेल्स में बात करेंगे, जैसा कि मैंने पहले कहा था। तो सबसे पहले बात करेंगे शिफ्ट की के बारे में। जो शिफ्ट की है वो किस तरीके से काम करता है। वैसे तो शिफ्ट के और भी बहुत सारे यूज़ होते हैं। बेसिक यूज़ क्या होता है शिफ्ट का, कि आप शिफ्ट को प्रेस करके अगर आप टाइपिंग कर रहे हैं तो शिफ्ट को प्रेस करके कोई भी अगर आप keyboard में बटन प्रेस करेंगे तो वो कैप्स में टाइप हो जाएगा, मतलब कैपिटल लेटर में टाइप हो जाएगा। वेरी सिंपल। वैसे तो जो नेक्स्ट की है कैप्स लॉक, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कंटिन्यू कैप्स में टाइप करना है, अगर आपको सब कुछ अपर केस में टाइप करना है तो आप सिर्फ कैप्स लॉक ऑन करके टाइपिंग कीजिए, सब कुछ अपर केस में टाइप हो जाएगा। और उसका जो इंडिकेटर है, वो जो हाईलाइट की मैंने आपको बताया था इंडिकेटर की, वो भी कैप्स का जो होता है वो नंबर टू बीच में होता है, वो भी आपका हाईलाइट रहेगा, मतलब कि वो लाइट ब्लिंक होगा, ऑन रहेगा। नेक्स्ट आप टैब की की बात करते हैं। टैब की से आप कर्सर को एक स्पेस से दूसरे स्पेस में मूव करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए यूज़ करते हैं। टैब से आप एक किसी भी डॉक्यूमेंट में अगर आप काम कर रहे हैं, एक लेटर से दूसरे लेटर और या फिर एक टेक्स्ट से दूसरे टेक्स्ट में या फिर एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम में भी स्विच कर सकते हैं ऑल्ट अगर टैब के साथ आप प्रेस करेंगे तो। ओके, एंटर का प्रयोग करते हैं। एंटर का प्रयोग नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए बेसिकली होता है। अगर आप टाइपिंग कर रहे हैं वर्ड में तो आप एंटर करेंगे तो नीचे जाते जाएंगे, एंटर करेंगे तो नीचे जाते जाएंगे। एंटर के और भी बहुत सारे उपयोग होते हैं, वो फिर कभी बात करते हैं। अभी बेसिक उपयोग आपको पता चल चुका है। आपको नीचे जाने के लिए अगर आप टाइपिंग कर रहे हैं तो एंटर प्रेस कीजिए, नीचे आप नीचे आ जाएंगे। एक और उपयोग भी होता है, अगर आपने कॉपी कोई भी डेटा किया हुआ है कंट्रोल सी से, तो आप कंट्रोल बी पेस्ट करने की जगह सिर्फ एंटर प्रेस कीजिए तो आपका डेटा पेस्ट हो जाएगा। ट्रिक। उसके बाद स्पेस बार, स्पेस बार से कर्सर एक स्टेप फॉरवर्ड हो मूव होता रहता है। अगर आप टाइपिंग कर रहे हैं जैसे वर्ड में तो आपको स्पेस चाहिए आपके जो टेक्स्ट के बीच में, तो स्पेस बार प्रेस कीजिए और कंटिन्यू टाइप करते रहिए। उसके बाद बैक स्पेस, बैक स्पेस से आपको अगर टाइपिंग करते समय कुछ डिलीट करना है तो वापस जाने के लिए बैक स्पेस प्रेस करते रहिए, तो आपका जो कर्सर है वो बैक जाएगा और जो भी डेटा है वो डिलीट होता चला जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं विंडो की। विंडो की स्टार्टअप मेन्यू ओपन करने के लिए प्रयोग होता है। अगर आप विंडो प्रेस करेंगे तो जो आपका स्टार्ट मेन्यू है वो ओपन हो जाएगा। वहाँ से आप कुछ भी टाइप करेंगे, कोई भी प्रोग्राम, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, वो ओपन कर सकते हैं। जैसा मैंने पहले बोला, ऑल्ट के साथ अगर टैब प्रेस करेंगे तो आप दो प्रोग्राम या विंडोज़ में स्विच कर सकते हैं। जी हाँ, ऑल्ट और टैब प्रेस कीजिए, आप स्विच कर सकते हैं एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम में। ऑल्ट के साथ अगर आप एफ फोर, जैसा पहले भी बताया था मैंने इस स्लाइड से पहले, क्लोज करने के लिए किसी भी प्रोग्राम को, एक्टिव प्रोग्राम को ऑल्ट के साथ एफ फोर प्रेस कर सकते हैं। कंट्रोल एस कोई भी डॉक्यूमेंट फाइल को सेव करने के लिए उसके बाद कंट्रोल सी जैसे कॉपी करने के लिए, कंट्रोल एक्स से कट करने के लिए डेटा को, कंट्रोल बी से पेस्ट करने के लिए, बहुत ही बेसिक है, आप सब लोग जानते होंगे इसलिए मैं डिटेल्स में नहीं बता रहा हूँ। कंट्रोल जी से अंडू करने के लिए कोई भी एक्शन, लास्ट एक्शन आपने जो काम किया है उसको अंडू करने के लिए, अगर आप गलती से डिलीट कर दिया है तो उसको कंट्रोल जी से वापस ला सकते हैं। कंट्रोल ए सारे आइटम्स को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए वर्ड में काम कर रहे हैं तो कंट्रोल ए प्रेस कीजिए, जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं सब सेलेक्ट हो जाएंगे एक ही साथ। ओके, एफ वन हेल्प के लिए, जैसा कि पहले भी बात किया था एफ वन के बारे में। नेक्स्ट विंडो की और एफ वन, ये भी हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं। डिस्प्ले हेल्प के लिए जो आपको माइक्रोसॉफ्ट हेल्प मिलेगा, विंडो की के साथ आप एफ वन प्रेस कीजिए तो कोई भी आपको जो नॉलेज चाहिए आपको keyboard के बारे में, कंप्यूटर के बारे में, किसी भी रिलेटेड, वो सब आपको वहाँ पे मिल जाएगा उस एप्लीकेशन के। स्केप की से आप किसी भी टास्क को कैंसिल कर सकते हैं। अगर आपने कॉपी पेस्ट किया, नहीं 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 कॉपी पेस्ट तो कर दिया, अगर आपको कोई भी प्रोग्राम में आप काम कर रहे हैं उसको वापस जाना है, एग्जांपल अब मैं जैसे प्रेजेंटेशन में आप यहाँ पे देख रहे हैं, अगर मुझे इसमें वापस जाना है तो मैं स्केप की प्रेस करके वापस प्रेजेंटेशन में जा सकता हूँ। जो स्क्रीन है वो स्लाइड शो है, बैक ऑन में जा सकता हूँ। ओके, तो ये फुल स्क्रीन नहीं रहेगा, मैं जो स्लाइड शो है इंडिविजुअली और एक साथ आई मीन वो देख सकता हूँ। वापस जाने के लिए, बैक जाने के लिए स्केप, स्केप करना है। एप्लीकेशन की, जो आपका एप्लीकेशन की है उसे menu command relation to selection in program equivalent to right key selection, मतलब कि जो राइट की की तरह जो आपका एप्लीकेशन की है वो काम करता है। एप्लीकेशन की किधर होता है keyboard में, जो कंट्रोल के बिल्कुल लेफ्ट में विंडो के पास वाला जो बटन है जो आप देख सकते हैं उसमें वो तीन निशान बने होंगे डैश के एक ब्रैकेट के अंदर, उसको हम एप्लीकेशन की बोलते हैं। वो राइट क्लिक की तरह काम करता है। अगर आपको राइट क्लिक करना है तो उसकी जगह सिंपली keyboard से आप ये एप्लीकेशन की दबा के भी स्मार्ट बन सकते हैं। Left right up and down arrow key आपको पता है, इधर उधर जाने के लिए, ऊपर नीचे कहीं भी किसी भी डॉक्यूमेंट में आप काम कर रहे हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं। उसके बाद होम, होम की से आपको कर्सर, ये आपको वेब पेज में टॉप में जाने के लिए या फिर किसी भी प्रोग्राम में जब आप काम कर रहे हैं तो उसके लाइन के सबसे फर्स्ट में जाने के लिए, मूव करने के लिए आप होम का प्रयोग करते हैं। एंड का प्रयोग बिल्कुल ऑपोजिट ऑफ होता है उसके। वेब पेज के लास्ट में जाने के लिए आप एंड का प्रयोग करते हैं। और कंट्रोल और होम प्रेस करेंगे तो आप डॉक्यूमेंट्स के टॉप पे जाएंगे, कंट्रोल के साथ एंड प्रेस करेंगे तो आप डॉक्यूमेंट के बॉटम में चले जाएंगे। किसी भी डॉक्यूमेंट के लास्ट में जाने के लिए पेज अप, एक पेज एक स्क्रीन अप जाएंगे, पेज डाउन एक स्क्रीन या एक पेज नीचे जाने के लिए। डिलीट कोई भी फाइल या कुछ भी डेटा या कुछ भी सेलेक्ट करके उसको डिलीट प्रेस करेंगे तो वो डिलीट हो जाएगा। बेसिकली डिलीट मीन्स डिलीट करने के लिए।
Insert insert mode on and off करने के लिए ये बेसिकली यूज़ होता है अगर आपको एक टेक्स्ट को दूसरे टेक्स्ट के ऊपर लिखना है। एक्स टू अगर एक्स टू को एक्स के ऊपर लिखना है तो आपको एक्स टाइप करने के बाद इंसर्ट मोड प्रेस करना है तो जो टू आप टाइप करेंगे वो एक्स के ऊपर बैठ जाएगा, समझ गए? उसके बाद इंसर्ट फिर से आ गया, वही सेम है, ओके। फिर बात करेंगे प्रिंट स्क्रीन और प्रिंट स्क्रीन, स्क्रॉल लॉक और पॉज और ब्रेक, ये तीन की बाकी रहती हैं। तो प्रिंट स्क्रीन से आप कहीं भी आप कुछ भी काम कर रहे हैं और अगर आपको उसका स्क्रीन का प्रिंट चाहिए तो सिंपली प्रिंट स्क्रीन प्रेस कीजिए और कंट्रोल सी कॉपी कीजिए, कंट्रोल बी उसको कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं आप, समझ गए। स्क्रॉल लॉक, अगर आप स्क्रॉल स्क्रॉल जो आपका कर्सर है आप अगर चाहते हैं मूव ना करे, लॉक हो जाए, तो उसको सिंपली आप स्क्रॉल लॉक प्रेस कीजिए एक बार। अगर उसको ओपन करना है तो फिर से प्रेस कर दीजिए, तो जो स्क्रॉल लॉक है उस वैसे उसका लाइट आपका keyboard में इंडिकेट होता है। और फिर जो मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी, जो सबसे पहला फार राइट में जो आपका ब्लिंकिंग लाइट होता है keyboard में, उसको स्क्रॉल लॉक का इंडिकेटर लाइट कहते हैं। पॉज ब्रेक, पॉज ब्रेक बहुत सारे प्रोग्राम में काम नहीं करता है वैसे तो, अगर काम करता है तो काम कॉम्बिनेशन में कंट्रोल के साथ अगर आप इसको प्रे, प्रेस करेंगे तो कोई भी प्रोग्राम पॉज हो जाएगा। Break basically means pause break.